मेरे हिंदुस्तान के 130 करोड़ बहनों और भाइयों, बेटी और बेटों, मैं आप सबों से निवेदन करता हूँ कि अगर आप सचमुच भारत देश, इंडिया का उत्थान और कल्याण चाहते हैं तो ऐसे व्यक्ति पर आपको विश्वास करना चाहिए जो आपके लिए ही सब कुछ करता हो, आपके लिए जीता हो, आपके लिए मरता हो। खुद गरज दुनिया में ये इंसान की पहचान है, जो पराई आग में जल जाए वो इंसान है। प्यारे दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में ऐसे महान देशभक्त हुए जिसे आप भुला नहीं सकते। सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, लाल बाल पाल, ऐसे महान हिंदुस्तान की धरती पर सूरवीर पैदा लिए जो देश की गौरव गरिमा के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिए। प्यारे दोस्तों, लेकिन किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को समझने के लिए हमारी चेतना की आवश्यकता होती है और मैं विनम्र आदर के सम्मान के साथ आपको कहना चाहता हूँ कि मैं उन लोगों से ही प्रेरणा लिया हूँ, इसीलिए मैं भी बिल्कुल सही होश हवास में कहता हूँ कि मैं उसी छवि का व्यक्ति हूँ। मैं आप सबों से बेहद प्यार करता हूँ। मेरे मन में जाति, धर्म, मजहब, क्षेत्र का कोई मतलब नहीं है। एक ही है भारत और एक ही सभी हम हैं भारतीय। ये जाति, धर्म, मजहब, क्षेत्र हमें बांटता है, हमें कुओं का मेढक बनाता है। हमारे सिद्धांत हैं पूरा विश्व ही हमारा परिवार है, सारी आत्माएं की भावनाएं हमारी तरह है और सबों का जन कल्याण हो, सबों के मन में खुशी हो, उत्साह हो और अपनी जीवन की यात्रा बिल्कुल आनंदमय तरीके से व्यतीत करें, यही मेरी आकांक्षा है, यही मेरी इच्छाएं हैं, यही मेरी अपेक्षाएं हैं और इसके लिए आप सबों को मेरा साथ देना होगा। सौभाग्य से कभी-कभी इस पृथ्वी पर ऐसे महापुरुष पैदा लेते हैं जो इन विचारों से अपने जीवन की नौका को इस दुनिया के मझधार में खेते हैं। और मैं आपको बहुत विश्वास से कहना चाहता हूँ कि हमारा सौभाग्य है कि नरेंद्र जैसा एक महान सूरवीर पराक्रमी यशस्वी हमारे देश का प्रधानमंत्री है। वो ज्ञानी है, वो विचारवान है, वो बुद्धिमान है, वो कुर्बानी देने वाला व्यक्ति है। उसमें साहस है, उसमें देशभक्ति है, उसमें राष्ट्रीयता है, वो जनहित की बात करता है। कभी उसके विचारों में कोई खोट आप नहीं देखेंगे। धर्म मतलब जो आपकी भावनाएं हैं, आपको जहाँ से शक्ति मिलती है, प्रेरणा मिलती है, वो हर हर शिव शंभो महादेव के बहुत बड़े भक्त हैं। इसीलिए जो काशी महादेव के त्रिशूल में बसी हुई एक नगरी है, वहाँ से उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा था। लेकिन उन्होंने कभी नहीं कहा कि हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमान ही हमारे भाई बहन नहीं हैं। वो कभी नहीं कहा कि मैं मुसलमान बन जाऊँगा और कभी किसी मुसलमान को नहीं कहे कि आप हिंदू बन जाइए। उनका एक ही नारा है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबके जो ज्ञान है, विचार है, सहयोग से हम देश को महान बना सकते हैं। आपको उनके विभिन्न गुणों के बारे में बताना चाहता हूँ। हमारी एक बहन थी, इंदिरा गांधी। देशभक्ति की कोई सीमा नहीं थी उनकी, देशभक्त वो भी थे, लेकिन मोदी जैसे वो इतने सहनशील नहीं थे। उनको थोड़ा भ्रम हो गया कि जो विपक्ष के लोग हैं उनके विचारों से सहमत नहीं है, तो उन्होंने इमरजेंसी लगा दिया। इतना कोई दारुण दुख नहीं था देश की परिस्थितियों में, लेकिन वो शक्ति दुर्गा चंडी की अवतार थी। उसे मालूम था कि हिंदुस्तान तभी एक महान राष्ट्र बन सकता है, भारत देश बन सकता है, समृद्ध विश्व की श्रेणी में आ सकता है। उसके लिए अनुशासन की आवश्यकता है। थोड़ा भ्रम हुआ तो इमरजेंसी लगा दिया। और अभी भ्रम नहीं, साक्षात्कार है। देश में ऐसे ऐसे लोग हैं, ऐसे ऐसे कर्म किए जा रहे हैं, ऐसे ऐसे कार्य किए जा रहे हैं, जो हमें अपने मूलभूत आधार प्रगति के और विकास के पथ से दूर करता है। ये आंदोलनकारियों को देखिए, इनका धंधा ही यही है कि आंदोलन के नाम पर जनता को, मासूम जनता को भड़काएँ। ये वंशवादियों को देखिए, ये जातिवादियों को देखिए, ये क्षेत्रवादियों को देखिए, ये देश को तोड़ने वाले वादियों को देखिए। फारूक अब्दुल्ला हो, महबूबा मुफ्ती हो, अरविंद केजरीवाल हो, ये लोगों को खरीदता है, लोभ लालच में उसको फंसाता है, चिकनी चोपड़ी बातें करता है। ये चालाक ऐसे लोग आपको कभी कुछ नहीं दे सकते। किसी को किसी चीज का लोभ है, भ्रष्टाचारियों का भ्रष्टाचार करने का लोभ था। इतिहास के पन्ने को पलट को देखो, कितने स्कैंडल किया, कितने हरामखोरी और घुसखोरी का काम किया। लेकिन देख लो इस NARENDRA MODI को, कुछ भी नहीं है भाई, परिवार भी नहीं है। ये ब्रह्मांडी विश्व परिवार है और पहला परिवार है भारतवर्ष।
लेकिन अगर आपको बुद्धि होगी भाई, तभी तो मैं आपको समझा सकता हूँ। मैं तो समझ गया हूँ, मुझे कोई लालच नहीं है भाई, कोई लोभ नहीं है। किसी तरह कोई महापुरुष हमें अवसर दिया है काम करने का, कर रहा हूँ, लेकिन देश की भावना, देश प्रेम हमारे दिल के धड़कनों में है और मैं एक नहीं हूँ। ऐसे अनंत लोग हैं, लाखों करोड़, आप भी ऐसे हो सकते हैं। वो किसी जाति, धर्म, मजहब के हो सकते हैं, लेकिन वो सचमुच देशभक्त है। देशभक्त वही है जो हर बेटी और बेटों को, हर माँ और बहन को एक एक आँसू पोसने के लिए आ गया। वो कभी भी हमारे देश को जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, मजहब के नाम पर, क्षेत्र के नाम पर बांटे नहीं, या उसके जो विचार हों उसके आधार पर देश को तोड़ने की कोशिश नहीं करे। इतना सहिष्णु राष्ट्र, इतना सरल और सुगम, सब कुछ झेलता रहा, सारी विविधाओं को, सारी ताड़नाओं को सहता रहा। सहिष्णु नहीं बनना है हमें, हमें रुद्र रूप लेना है, हमें जागृत होना है, हमें सच्चाई को पहचानना है, हमें एक साथ चलना है। तभी हम एकता में अनेकता का एहसास कर सकते हैं। स्वार्थ से ऊपर उठो, निस्वार्थ भाव से देशभक्तों का सम्मान करो, जो जीता है आपके लिए, जो मरेगा आपके लिए। हमारे 20 लाख जो सैनिक सरहदों पर काम करते हैं, उनकी प्रेरणा से अपने आप को प्रेरित करो। धन्यवाद प्यारे दोस्त।